मेरा इंटरव्यू Trending Today चैनल पे आ रहा है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक कर दें।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Trending Today के साथ मैं हूं rananaveed मुश्ताक। आज हम एक मुनफरिद स्टोरी लेके आए हैं। हम आज एक ऐसे नौजवान के पास मौजूद हैं जिन्होंने अपने आप से, उन्होंने अपने एक तर्ज़ अमल के साथ, उन्होंने सबसे पहले जो चीज़ के बारे में पढ़ा वो मैकेनिकल इंजीनियर हैं और सिविल इंजीनियर हैं। उसके बाद इंजीनियरिंग के अंदर पढ़ने के बाद, थ्योरी के बाद उन्होंने ऐसा प्रैक्टिकल किया है कि जो अपनी मिसाल आप है। उन्होंने एक चावल का शैलर लगाया है जो कमोबेश 20 लाख के अंदर लगती है मशीन। वो 20 लाख में लगने वाली मशीन इन्होंने लकड़ी के साथ काम करके कम अज़ कम तीन महीने का उसको ड्यूरेशन लगा है। उस तीन माह के ड्यूरेशन के अंदर वो इतने सक्सेसफुल हो गए हैं कि वो जो 20 लाख रुपए उनके लगने थे उन्होंने डेढ़ लाख के अंदर मिनिमाइज़ करके वो चावल शैलर की मशीन लगाई है। तो इस तरह के नौजवान हमारे लिए मशअल राह हैं, इस तरह के नौजवान हमारा असासा हैं, हमारे मुल्क का असासा हैं। आज हम इसी नौजवान से, इस बाहिम्मत नौजवान और होनहार नौजवान से बात करने जा रहे हैं। आज से जो हमारे मुराद हैं, आज के मेहमान हैं, वो Alimoavia हैं। आए हम उनसे बात करते हैं। सबसे पहले Alimoavia, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने अपने वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। तो मैं सबसे पहले आपसे सवाल ये करना चाहूँगा कि आपने ये आपको कैसे सोच आई कि आपने माशाल्लाह से इतना सारा बजट, इतना सा बजट आपने मिनिमाइज़ कर दिया, तो इसके पीछे पस मंज़र क्या था?
पस मंज़र कुछ भी नहीं था। जब चौल की छड़ाई होती है ना, वो जब पहले दौर में चौल हुआ करते थे और वो हुआ करते थे गार्ड, और पचासी और चौल सख्त हुआ करते थे छड़े। जब नए आगे दौर आया और कैनात आई, चावल के प्रोसेस यूनिट बढ़ गए, तो उनके पस मंज़र यही था कि इनको छानने के लिए और मशीनरी लाना लाना पड़ती है, क्योंकि ये जो चावल चावल हैं ये इसके मेयार में नहीं है और अच्छे चावल बनाने के लिए मशीनरी का जदीद होना लाज़मी है। इसी बुनियाद पे हम पहले जो मशीनरी थी उन पे क्या करते थे, वो उन पे ना चावलों का रिज़ल्ट अच्छा नहीं आता। और क्योंकि जब आप थोड़े से प्रोसेस में जाएंगे ना चावलों के, तो आपको थोड़ा सा नई मशीनरी लाना पड़ती है। और नई मशीनरी लाने के लिए क्योंकि पैसे की ज़रूरत होती है, जब आप मशीनरी नहीं लाएंगे तो पैसे आपके पास थोड़े होंगे तो आप नहीं ला सकते, ज़्यादा पैसे होंगे तो आप मशीनरी नहीं लेकर आएंगे। थोड़े पैसों में ये मशीनरी नहीं चलती। चलो आप इसका ख्याल ऐसे ही था कि इस मशीन को लगाने के लिए कम पेश बीस बाईस लाख रुपये लगता है। बीस बाईस लाख आम इंसान की पहुँच के नहीं है। और अगर यही मटेरियल स्टील में होता तो ये बीस बाईस लाख का होता। इसको हम मिनिमाइज़ करते हुए लकड़ी वुड में, स्टील को वुड में इस्तेमाल करते हुए करीबन ये बजट डेढ़ दो लाख में बन जाता है। तो इस तरह हम, मैं और मेरे वालिद ने ज़हन बेचारी की और चावलों को प्रोसेस के लिए ये यूनिट बनाया, जिसमें हम मशक्क़त करते करते करीबन तीन या चार माह में अल्लाह के फ़ज़ल करम से हमने ये यूनिट तैयार किया और जिसका अच्छा रिज़ल्ट मिला।
जी माशाअल्लाह। सबसे पहले उन्होंने ये बताया कि ये मैं अकेला नहीं कर सकता था, उनके वालिद साहब की उनके साथ बहुत सारी काविशें रही हैं। उन्होंने इस काम को जब स्टील से वुड में कन्वर्ट किया तो उनको मुश्किलात दरपेश आई। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये आपको आरा नज़र आ रहा होगा। इस आरे की मदद से उन्होंने अपने स्ट्रक्चरिंग की, वुड की स्ट्रक्चरिंग की, जो उनको रिक्वायर्ड लेंथ विड्थ चाहिए थी, फट्टों की, लकड़ी की, वो उन्होंने बनाई। उसके बनाने के बाद उन्होंने उसको रीस्ट्रक्चर किया और आज जो हम मौजूद हैं उसी शैलर के पास मौजूद हैं। आपको उसी शैलर के पास लेके जाने लगे हैं, आपको सारा प्रोसेस बताएंगे, वो कहाँ से स्टार्ट हुआ, उसकी इनिशिएशंस क्या थी, अब वो कैसे वर्क करता है। तो आइए हम चलते हैं शैलर की तरफ।
सबसे पहले जो धान होता है ना, धान को खुश्क करके इसमें डाला जाता है। इसके ज़रिए इसे कहा जाता है होदी। होदी के बाद ये एलिवेटर को देती है धान। धान एलिवेटर से ऊपर ये मोटरें ली जाती हैं। उसके बाद ये रबड़ रोल है, रबड़ रोल के अंदर ये धान एलिवेटर रबड़ रोल को देता है। रबड़ रोल के अंदर ये प्रोसेस होता है धान प्रोसेस होने के बाद ये रबड़ रोल और आगे एलिवेटर को देता है। आगे एलिवेटर जो इस धान को फिर ये पेटी पक्खे को देता है, इसे पेटी पक्का कहा जाता है। पेटी पक्खे से चावल और तो अलहदा हो जाती है। इसके बाद यहाँ चावल हमें मुहैया हो जाते हैं। चावल मुहैया होने के बाद यहाँ आगे यूनिट के अंदर जो ये है, इस एस एम कहा जाता है। एस एम के अंदर यहाँ से चावल डाल दिए जाते हैं। इधर से होते हुए ये चावल इस एलिवेटर के अंदर आ जाते हैं। इस एलिवेटर से होते हुए ये चावल छानने के अंदर चला जाता है, जहाँ हम चावल को प्रोसेस बेहतर तरीके से कर सकते हैं। यहाँ हमें चावल तीन किस्म में तब्दील करना पड़ जाता है, यानी कि नक्कू चावल, साबुत चावल। यानी हमें तीन प्रोसेस में ये यूनिट मुहैया कर देता है। और जो इनका अखराजात हैं वो करीबन एक दो तीन डेढ़ लाख रुपए इन मोटरों पे आया है।
मैं मौजूद हूँ उस नौजवान के, उस होनहार नौजवान के वालिद के पास, उनका हम इज़हार ख़्याल लेते हैं, वो इसके बारे में क्या कहते हैं। जी।
अस्सलाम वालेकुम। Alimoavia मेरा बेटा है, जिसने अपना सिविल इंजीनियरिंग काम किया है। कंप्लीट होने के बाद उसने मेरे साथ इस सेलर बनाने के बहुत ही अहम किरदार अदा किया। इसमें मैं और बेटा दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे हैं जैसे गाड़ी के पहिए की तरह। हम दोनों ने मिलकर इस महंगी मशीनरी को एक आसान थोड़े से पैसों में हमने तैयार करवा लिया। तैयार करने के बाद हम अल्लाह खैर करे चला रहे।
ज़रा नम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साकी। आज के जो नौजवान हमारे साथ मौजूद थे, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। अगर आप व्यूवर्स में से कोई बंदा इसका आइडिया लेना चाहे, इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए कुछ आइडियाज़ लेना चाहे, तो डिस्क्रिप्शन में इनका फ़ोन नंबर दे दिया गया है, आप उनसे राब्ता कर सकते हैं। आप इस होनहार नौजवान की खिदमत हासिल कर सकते हैं। तो हम अपनी अगली स्टोरी के लिए आपसे तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अपने होस्ट rananaveed मुश्ताक को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।